नमस्कार दोस्तों, मैं नरेश चौक से और आज के वीडियो में हम maintenance समझने वाले हैं। maintenance क्या होता है, अगर आप हमारे चैनल पे अभी तक नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो में भी अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए समझते हैं maintenance की एक डेफिनेशन। कोई भी फंक्शनल इक्विपमेंट या मशीन में ऐसी एक्टिविटी जिसमें हम मशीन को या इक्विपमेंट को, है ना, या टूल को टेस्ट कर रहे हैं, है ना, उसकी फंक्शनलिटी टेस्ट कर रहे हैं या उससे मेज़रमेंट कर रहे हैं, जैसे कि मेजरिंग टेप ले लीजिए, है ना, जैसे calibration एक टाइप का हुआ। फिर या फिर उसमें कोई पार्ट रिप्लेस कर रहे हैं, जैसे कोई बेयरिंग हुआ या कोई शाफ्ट हुआ या गास्केट ओरिंग हुई, या उसको एडजस्ट कर रहे हैं, जैसे कोई गियर्स हुए, है ना, उसको कुछ एडजस्टमेंट ले रहे हैं या उसको रिपेयर कर रहे हैं, है ना, ताकि ये सारी एक्टिविटी क्यों कर रहे हैं, ताकि वो अपने जिस पर्पस के लिए, जो फंक्शन के लिए हम वो मशीन इक्विपमेंट को लेकर आए हैं, वो अपने फुल फ्लेज में अपना परफॉर्मेंस दे। समझे आप लोग कि जो भी मशीन या इक्विपमेंट, चाहे उसमें हम कुछ रिप्लेसमेंट कर रहे हों, रिपेयर कर रहे हों, टेस्ट कर रहे हों, ऐसी एक्टिविटीज़ जिससे कि मशीन अपने जो उसका ओरिजिनल स्टेट है, है ना, जिसके लिए हम मशीन को लेके आए, जिस फंक्शंस के लिए, जिस टास्क को परफॉर्म करने के लिए, वो अपने फुल फ्लेज में और अपना हंड्रेड परसेंट फंक्शनलिटी करे और हंड्रेड परसेंट हमको मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट प्रोड्यूस करके दे, वो maintenance होता है। अब जैसे कि कुछ एग्जांपल, जैसे ऑयल चेंज करना हुआ, है ना, जैसे अभी हमारे हमारे पास टू व्हीलर है या फोर व्हीलर है, उसका पंक्चर बनवाना हुआ, अगर वो पंक्चर हो गई है, वो भी एक maintenance है, है ना। फिर उसकी सर्विसिंग करवाना, ओवरहॉलिंग करवाना, है ना, वो भी एक टाइप का maintenance होता है। तो maintenance में चार टाइप के होते हैं आगे, जो कि हमने लास्ट में एक वीडियो बना चुके हैं उस पर, जो कि है करेक्टिव, शेड्यूल्ड, प्रेडिक्टिव और प्रिवेंटिव maintenance. ये उसके एक चार टाइप्स हैं। तो आप समझे दोस्तों, कोई भी एक्टिविटी जिसमें हम अपनी मशीन, इक्विपमेंट, जो भी फंक्शनैलिटी को उसके फुल फ्लेज में चलाने के लिए ऑपरेशंस उस पर परफॉर्म करते हैं, वो maintenance होता है। तो चलिए अब कुछ इमेजेस देखते हैं जिनसे हम आपके और आगे अच्छे से समझाएंगे। जैसे कि अब यहाँ पे टेस्ट हो रहा है, आपको यहाँ पे एक कंट्रोल पैनल दिख रहा है जिसको कि टेस्ट परफॉर्म किया जा रहा है। कंट्रोल पैनल पे हो सकता है प्रेशर Gauge लगा हो या कोई दूसरे गेजेस लगे हों, तो उनको चेक किया जा रहा है। तो ये टेस्ट है, ये भी एक टाइप का maintenance है, है ना। फिर आगे आप देखिए गियर्स में एडजस्टमेंट किया जा रहा है, हो सकता है गियर रेशो में कुछ चेंज आ रहा हो, मशीन के आरपीएम में कुछ प्रॉब्लम आ रही हो, इसलिए यहाँ पे गियर्स को चेक किया जा रहा है, है ना, तो ये भी maintenance है। फिर जैसे कि मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था कि पंक्चर का हुआ, फिर अगर हम कोई एक हार्डवेयर ही क्यों ना चेंज कर रहे हैं, अगर उसमें प्रॉब्लम आ रहा है, कोई एक चीज़ हार्डवेयर ही क्यों ना प्रॉब्लम कर रहा हो, अगर उसको भी चेंज कर रहे हैं तो वो भी maintenance की कैटेगरी में बिलोंग करता है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसी के साथ आज के वीडियो को ख़त्म करते हैं। हमने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं फैब्रिकेशन, मैन्युफैक्चरिंग, सप्लाई चेन पे, आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। Thank you friends, thanks for watching.